हेलो फ्रेंड्स आप लोग कैसे हूँ एटुजेट इपी जोन की तरफ से आज में आकास आप लोग को स्वागत करता हो तो आज में सारुखन का फेस एंड बॉडी स्कुल्टर बनने वाला हूँ अगर आप भी मेरे जैसे स्कुल्टर या आइडल बनते हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो जिससे आप किसी आइडल या स्कुल्टर का फेस एंड बॉडी बहुत अच्छी तरह के से कस्टुमेस कर पाओगा अगर अभी तक आप लोग मेरे पुराना स्क लिएके हो तो आई बटन एंड डिस्किर्शिंब बॉफ्स में लिंक दिया गया है आप इस वीडियो के बाद देख सकते हो सारके सारे स्कुल्टर इतनी आसान प्रोसेस में सिखाय जाता है जिससे आप लोग को करने में बहुत असनी होगी तो चलो जयादा बात ना बरक आ आप लोग घर में बना सकते हैं और अगर आप बनाना नहीं चाहते हो तो मैंने डिस्किर्शिंब बॉक्स में लिंक दे दिया है आप उसमें जाकर खरीच सकते हो तो अब हम चीन में थुरा मीटी एट कर लेंगे इसको सेप मिलाने के लिए मैं पहले से दो गोल पुतलिया आखों के लिए बनाय रखा था आप मैंने इसको फिट कर दिया अब मार्च टूल की मदद से आखों को मिला लेंगे जितनी देर तक मैं मार्च कर रहो आप उतने में लिख सकते हो कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है और नेक्स में आप किसके उपर वीडियो चाहते हो तो हमारा मार्च कंप्लीट हो गया अब हम उंगली से थोड़ा पॉलिस कर लेंगे फिर से लिप्स की तरह आखों को भी थोड़ा काट लेना पड़ेगा जहाब पर दो आखों का गोलगोल पुतलिया सेट कर पाए अब मैं आखों को करने बाला हूँ और एक एक करके मैं गालों में मिट्टी लगा कर सारोखन की स्ट्रक्चर में लाऊंगा तो तब तक आप देखते जाओ जिससे आपको अच्छी से नौलेज मिले तो अब मेरा सारोखन जी का लेट वाला हिस्सा कम्प्लीट हो गया तो अब मैं सारोखन जी का राइट वाला हिस्सा स्किप्प कर रहा हूँ वरना वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा तो अब मैं सुई की मदब से सारुख खंजी का मूछे, दाड़ी और भू के बाल को बनने वाला हो सब कुछ कम्प्निट हो जाने के बाद हम लोग फोर हेट को करने वाले हैं जिसके उपर बाल को सेट किया जाएगा जहाँ पर सर की उपर थोरा पानी अट कर लेंगे और धीरे-धीरे करके बाल को फिक्स्ट करेंगे और बालों की सेट में आने पर हम लोग उसे टूल्स की मदद से काट लेंगे अब हमारा सारुक खंजी का फेस स्कल्चर कंप्लीट हो गया तो अब बताओ आप लोग को कैसा लग रहा है सेम से मुआ है प्लीज कॉमेंट करके बताओ अब हम करने वाले सारुक खंजी का बाडि स्कल्चर पहले तो हम लोग को मिट्टी को हातों की में दबा लेना पड़ेगा और बाद में बाड़ी के सेप में काट लेना पड़ेगा जहाँ पर जितना मिट्टी चाहिए होगा वह पर थोड़ थरे करके एट करके बाड़ी स्कल्चर बढ़ना लेंगे जहाँ पर बाद मैं सारूखंजी का सर को फिट कर दिया जाएगा है है मैं तो अब मैं ऐस अरो कुछिए का फेस को वाड़ी के साथ फिख्ष्ट कर लिया है अब मैं दीरेडीरे करके सारे के सरे ही स्थी ड्रेस को बनने वाला हूं तो अब बताओ आपके ये पूरा वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो लाइक कॉमेट एंड शेयर करना मत भोलना तो इतनी देर तक बने रिख लिए आपको बहुत बहुत सुख्या तो मिलते हैं डेक्स वीडियो में आज के लिए इतना ही वक ब Oleँ ऑज कना लवना वे करने का लजकिली में ठया झो सबाइक सहुआ कर अे अबता हैं छाया टारी करने का社remos को मैं आपको में 100ी जाना मतुमा इसा मामती हैं इस वें 90你 दो motherf regist के बिएसे करे बvenesirk faculty द refers to तो कि अबाष्बंधा किया आपको के खिती उना